भजन सहिता अध्याय 29 यह पर्मेश्वर के पुत्रो यहोवा का, हाँ, यहोवा ही का गुणवादन करो, यहोवा की महिमा और सामर्थ को सराहो, यहोवा के नाम की महिमा करो, पवित्रता से शोभायमान होकर यहोवा को दंडवत करो, यहवा की वानी मेगों के उपर सुन पड़ती है, प्रतापी परमेश्वर गरचता है, यहवा गने मेगों के उपर रहता है, यहवा की वानी शक्तिशाली है, यहवा की वानी प्रतापमय है, यहवा की वानी देवदारों को तोड़ डालती है, यहवा लबानों के देवदारो को भी तोड़ डालता है वह उन्हें बच्टे की नाई और लबानों और शिरियों को जंगली बच्टे के समान उच्छालता है यहोवा की वानी आग के लप्टों को चीरती है यहोवा की वानी वन को हिला देती है यहोवा कादेश के वन को भी कमपाता है यहोवा की वानी से हर अरन्यों का गर्भपात हो जाता है और अरन्य में पतज़ड होती है और उसके मंदिर में सब कोई महिमा ही महिमा बोलता रहता है जल्प्रले के समय यहोवा विराजमान था और यहोवा सरवदा के लिए राजा होकर विराजमान रहता है यहोवा अपनी प्रजा को बल देगा यहोव अपनी प्रजा को शांती की आशिश देगा